हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग fuel system का बारे में बात करेंगे। Fuel system मतलब क्या है? Fuel system आपको डीजल और पेट्रोल वो इग्नाइट होके वो पावर देते हैं इंजन को। ये different types of fuel system है, वो मैकेनिकल स्क्रॉल system का बारे में बात करेगा। एक कॉमन रेल fuel system है, आपको फ्यूल पंप रहेगा, फ्यूल पंप प्रेशर करके वो कॉमन रेल को ये करेगा। Fuel system में पहले टैंक आता है, टैंक में हम लोग का डीजल स्टोर रहता है। इसके बाद एक इलेक्ट्रिकल प्राइमिंग पंप होता है जो डीजल फ्यूल ट्रांसफ़र पंप को भेजेगा। फ्यूल ट्रांसफ़र पंप से आपको वाटर सेपरेटर में जाएगा, वाटर सेपरेटर से प्राइमरी फिल्टर और सेकेंडरी फिल्टर में जाएगा। प्राइमरी फिल्टर का माइक्रॉन्स कम रहेगा, सेकेंडरी का थोड़ा ज़्यादा रहेगा। जो डीजल में क्या कचरा है वो पूरा प्राइमरी और सेकेंडरी में फिल्टर होके जो इंजेक्टर में जाएगा। इंजेक्टर में पंप है, ऊपर पंप सिस्टम में स्प्रिंग दिया है, उसमें आपको रोकर आर्म प्रेस हो जाएगा तो आपको फ्यूल इंजेक्ट हो जाएगा। डीजल जाके फ्यूल इग्नाइट करके आपको इंजन में पावर मिलेगा। Fuel system में मेन अभी मैकेनिकल स्क्रॉल system पे आपको पहले डीजल फिल होता है, इसके बाद इंजेक्शन स्टार्ट होता है कैम शाफ्ट से, फिर कंटिन्यू इंजेक्शन होते रहते हैं। ये कंटिन्यू आपको इंजन पावर एक बार मिल गया तो कंटिन्यू होते रहते हैं। इसमें थ्री टाइप्स है, प्री कंबशन है, डायरेक्ट इंजेक्शन है और डायरेक्ट इंजेक्टर यूनिट इंजेक्टर है। ये थ्री टाइप कंबशन होता है सिलेंडर में। आपको फ्यूल इंजेक्टर ऊपर दिया है प्री कंबशन में, इसके बाद ये है ना डायरेक्ट इंजेक्शन में पेंसिल स्टाइल दिया है। आपको ये इंजेक्टर का फाइव हंड्रेड आवर्स करेगा। ये मेन fuel separator, fuel filter, primary और सेकेंडरी फाइव हंड्रेड thank you friends, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आज हम लोग fuel system के बारे में बात किया है। Thank you, thanks for watching fuel system video है।